पर्युषण पर्व जैन धर्म के महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। हर साल भाद्रपद माह में जैन धर्म के श्वेतांबर और दिगंबर समाज के लोगों द्वारा पर्युषण पर्व मनाया जाता है। बारह सितंबर से श्वेतांबर जैन पंथ के पर्युषण पर्व शुरू हुए थे, जिसके समापन पश्चात बेटमा नगर में विशाल चल समारोह और वर घोड़ा निकाला गया।
जो नगर के विभिन्न मार्गों से होते हुए पुनः मंदिर पर समाप्त हुआ, जहां स्नेह वात्सल्य का भी आयोजन किया गया। बेटमा नगर के जैन श्वेतांबर श्री संघ के बुधवार को पर्युषण पर्व पूर्ण होने पर नगर में जोरदार वरघोड़ा निकाला गया। इसमें सारे तपस्वियों, जिनमें आठ, ग्यारह तथा नौ उपवास किए थे, सभी तपस्वियों का वरघोड़ा पूरे नगर में भ्रमण करते हुए निकला। इनके साथ में भगवान श्री भी विराजमान होकर पूरे गांव में भ्रमण करते हुए हर्षोल्लास के साथ निकले, जिसमें युवाओं की टोली नृत्य करते हुए चल रही थी। वर घोड़े का समापन अन्नपूर्णा मंदिर रोड स्थित मंदिर में हुआ। तत्पश्चात सभी तपस्वियों का मंदिर में बहुमान किया गया तथा सभी तपस्वियों का पारणन हुआ। पर्युषण के पांच कर्तव्य हैं। यह पर्व इन्हीं कर्तव्यों की महानता को बताता है और इस पर चलना सिखाता है। मान्यता है कि जैन धर्म के इन कर्तव्यों पर चलने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। बेटमा इंदौर से राजन सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
सभी को सादर जय जिनेन्द्र। आज हमारे जैन समाज का समा क्षमा याचना दिवस है। आज के दिन हम सभी जैन बंधु एक दूसरे से क्षमा मांगते हैं। हम साल भर में एक दिन पर्युषण महापर्व चलता है, जिसमें कि सभी जैन बंधु अपने अपने हिसाब से उपवास करते हैं। कोई आठ दिन का उपवास करता है, कोई तीन दिन का करता है, कोई दो दिन का करता है। मैंने आठ दिन की तपस्या की है, जिसमें आठ दिन तक मैंने कुछ भी नहीं खाया है, सिर्फ पानी ही वापरा है। ये काम मेरे सिर्फ मैं गुरुजी की वजह से ही कर पाया हूँ। उन्होंने मुझे प्रोत्साहन किया है कि ये करने से आपके बहुत कर्मों की निर्जरा होती है और आपको स्वर्ग में जाने की वो मिलता है। इसमें आपके कर्म भी बहुत कटते हैं, जिससे आपका जीवन धन्य होता है। ना, मेरा नाम अरहम अरहम चावत अरहम।
जिनेन जय केसरिया लाल की। जैन शासन का सबसे बड़ा त्योहार पर्युषण महापर्व आज क्षमा याचना के साथ समापन हुआ और उस पर्युषण पर्व के अंदर बेटमा नगर की पुण्यधरा पर श्रेयंसनाथ दादा के दरबार में, श्रेयंसनाथ दादा यहाँ के तीर्थाधिपति है और उनके दरबार में आठ दिन पूरी भक्ति और तपस्या के साथ इस पर्युषण पर्व को मनाया गया।
इस पर्युषण पर्व के अंदर हमारे यहाँ गुरुवर्या विराजमान हैं और उनकी निश्रा में इस पर्युषण पर्व को बड़ा धूमधाम के साथ मनाया गया है। सबसे बड़ी विशेषता इस पर्युषण पर्व की रही कि छोटे से लगे के बड़ा तक, सात साल के बच्चे से लगा के सत्तर साल के व्यक्ति तक ने तपस्या करी। छोटे छोटे बच्चों ने आठ उपवास, ग्यारह उपवास की तपस्या करी है। हमारे नगर के श्री संघ के सम्मानीय लोगों ने भी आठ तपस्या, ग्यारह उपवास की तपस्या और एक हमारी नगर की भांजी जिसने सिद्धि तप की तपस्या करी, पैंतालीस दिवसीय सिद्धि तप की तपस्या होती है, जो एक बहुत ही बड़ी तपस्या मानी जाती है। आज इन सबका समापन हुआ और इस श्रेयांसनाथ दादा के परिसर में आज बड़े धूमधाम के साथ तपस्वियों का बरगोड़ा निकाला गया और उस बरगोड़े के बाद गुरुदेव ने आशीर्वचन दिए और सभी तपस्वियों का बहुत ही अच्छे तरीके से उनका सम्मान किया गया। मैं शिखर मंडोरा, बेटमा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।